नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का government education में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप 80 प्लस नंबर कैसे ला सकते हो मध्य प्रदेश jail prahari 2020 में, और 2018 में जब ये एग्जाम हुआ था तो इसमें कितना कट ऑफ गया था। कट ऑफ अगर हम बात करें तो जो फिजिकल से पहले जो फिजिकल के लिए बुलाया जाता है तो एक वो कट ऑफ होता है, वो जो फाइनल लिस्ट तैयार होती है तो उसका कितना कितना कट ऑफ गया था। तो दोनों कट ऑफ के हम बारे में बात करेंगे। यहाँ पर कौन सी books पढ़ें जिससे आप अच्छे से नंबर ला सकते हो, ओके, और क्या स्ट्रेटजी रहना चाहिए, कौन कौन से सब्जेक्ट है जिसमें आप फुल में से फुल मार्क्स ला सकते हो, ओके। तो देखिए, यहाँ पर सबसे पहले हम बात करें सब्जेक्ट की, तो सब्जेक्ट वैसे तो आपको पता होगा, जीके पूछी जाती है twenty question, Hindi twenty, English twenty, maths twenty और साइंस ट्वेंटी। तो टोटल जो है वो सौ नंबर का पेपर होता है, इसमें से आपको एट्टी प्लस नंबर लाना है, ओके। तो यहाँ पर अगर देखिए सबसे पहले हम बात करें तो आप अगर सोच रहे हो कि 80 प्लस नंबर आपके नहीं आ सकते हैं या कम आ रहे हैं तो आप भूल जाइए, क्योंकि आपको 80 प्लस नंबर लाने ही पड़ेंगे। मैं यहाँ पर 2018 का जब आपको कट ऑफ बताऊँगा तो उसके हिसाब से आपको पता पड़ेगा कि क्यों 80 प्लस आपको नंबर लाना है। तो सबसे पहले हम कट ऑफ की बात करते हैं। तो जो कट ऑफ जो रहता है पेपर देने के बाद फिजिकल के लिए बुलाया जाता है, तो उसके कट ऑफ की अगर हम बात करें तो देखिए जनरल कैटेगरी में अगर मेल की हम बात करें तो 73.65 गया था, फीमेल की बात करें तो 60.67 गया था, एससी मेल की बात करें तो 65.74 गया था और एससी फीमेल की बात करें तो 58.85 गया था, एसटी मेल की बात की जाए तो 56.55 गया था और एसटी फीमेल की बात की जाए तो 51.52 गया था। ओबीसी की बात करें मेल में तो 71.73 गया था और फीमेल में जो है वो 66.86 गया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 73 जो है वो जनरल कैटेगरी, ओबीसी की बात की जाए तो 71, एससी कैटेगरी की बात की जाए तो 65 और एसटी एससी कैटेगरी एसटी कैटेगरी की बात की जाए तो 51। तो इतना कट ऑफ गया था। ये कट ऑफ जब आप पेपर देने जाते हो तो जो फिजिकल के लिए बोला जाता है तो उस समय का ये कट ऑफ रहता है। फिजिकल के बाद जो लोग क्वालिफाई होते हैं तो उसके बाद जो मेरिट तैयार हो जाती है, मेरिट लिस्ट तैयार होती है मेडिकल के लिए, बाकी आगे जो प्रोसेस रहती है उन सभी के लिए, तो उसका कट ऑफ जो है वो अलग जाता है और थोड़े नंबर बढ़ जाते हैं कट ऑफ के मामले में। तो यहाँ पर देखिए जो कट ऑफ जो रहा था, फाइनल कट ऑफ जो रहा वो जनरल कैटेगरी में मेल का रहा था 76.13, ओके। फीमेल की अगर हम बात करें तो 62.99 एससी कैटेगरी की बात की जाए तो 68.55 और एससी फीमेल की बात की जाए तो 58.85, एसटी मेल में 58.33 और एसटी फीमेल में 51.52 और ओबीसी कैटेगरी के मेल में बात की जाए तो 74.79 और मेल में बात की जाए तो 69.85। तो इतना जो है वो कट ऑफ गया था, फाइनल लिस्ट तैयार हुई थी, तो इतना जो है वो आपको जो देखिए नॉर्मल अगर हम बात करें तो 67.7 जो है वो कट ऑफ आप मान सकते हो एवरेज। तो 2018 के बाद कोई वैकेंसी नहीं निकली, नंबर ऑफ कैंडिडेट बढ़ गए होंगे और वैकेंसी भी कम निकली है इस साल। तो उस हिसाब से देखा जाए तो आपको 80 प्लस नंबर लाना रहेगा, तब आप जो है वो फिजिकल में एलिजिबल रहोगे। ओके, फिजिकल के लिए फाइनल लिस्ट जो है वो ज़्यादा जाएगी, 85 तक जा सकती है। ओके, तो इतना तो नंबर आपको लाना ही है। ओके, और वैसे अगर देखा जाए तो आप अगर मैं टॉपर्स की बात करूं तो जो टॉपर्स के नंबर थे उन्हें सुनकर आपका मतलब क्या रिएक्शन होगा वो आपको ही पता होगा। सेवेंटी नाइन्टी सिक्स के करीबन जो है वो टॉपर था, 100 में से जो है वो 96 नंबर लाए थे जेल प्रहरी में जो टॉपर था। ओके, तो आपकी तैयारी जो है इस तरीके से होना चाहिए कि आप जो है वो बिल्कुल श्योर हो जाओ कि आपका सिलेक्शन हो ही जाएगा। तो यहाँ पर हम books के बारे में जानेंगे कि कौन-कौन सी आप books पढ़ें। ओके, तो देखिए मैं सबसे पहले यहाँ पर books की बात करूँगा। तो जीके के लिए आपको दो चीज़ दो बुकें पढ़नी हैं। ओके, तो जीके में देखिए एक तो लूसेंट लीजिए, लूसेंट में आपकी जो है वो क्या एक तो हो जाएगी आपकी हिस्ट्री कवर हो जाएगी, ओके, जियोग्राफी कवर हो जाएगी, साइंस कवर हो जाएगी, यहाँ पर साइंस कवर हो जाएगी, पॉलिटी कवर हो जाएगी, क्योंकि एक एक दो दो क्वेश्चन सभी से पूछे जाते हैं, इसीलिए जो है वो लूसेंट सबसे बेस्ट है। तो आप लूसेंट को जो है वो पूरी पढ़ डालीजिए। एम पी जी के की बात की जाए तो एम पी जी के का वेटेज थोड़ा ज़्यादा रहता है, तो एम पी जी के में आप कोई भी बुक खरीद सकते हो, आ, कोई भी जो भी आपको लगे, पुणेकर की, महावीर की या कोई भी और भी बुक आती हैं, जैसे कि याद की जाए तो महेश कुमार वर्ण वाला। तो हिंदी जी जीके में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अगर आप मुझसे बहुत टाइम से पहले से ही जुड़े हो तो मैंने जीके एम पी जी के इस तरीके से करवाया है कि आपको स्टैटिक जीके तो बहुत अच्छा हो गया होगा, इतना मुझे अंदाज़ा है। ओके, अगर आप शुरू से मेरे वीडियो देख रहे हो और जो है तो एम पी जी के में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आगे बात की जाए तो इंग्लिश में, इंग्लिश में आप जो है वो कॉमन एरर करके जो है वो बुक आती है किरण पब्लिकेशन की, तो ये जो है वो आपको हिंदी में इंग्लिश मीडियम हिंदी में भी लिखा रहता है, तो हिंदी में आप इसे बुक प्रेफर कर सकते हो इंग्लिश की। और जो भी रूल्स हैं, आर्टिकल्स, प्रोपोजिशन, कंजंक्शन, ये सभी जो पूछे जाते हैं तो इन्हें यहाँ पर जो है आप पहले रूल्स पढ़िए, सारी रट डालिए और जो है वो प्रैक्टिस करिए। ओके, तो तीन बुक तो ये हो गई। आगे मैथ्स की अगर हम बात करें तो मैथ्स में आप आर एस अग्रवाल प्रेफर कर सकते हो। ओके, तो आर एस अग्रवाल इनफ है जो है वो जेल प्रहरी के लिए, आपको और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो सारे जो चीज़ें हैं यहाँ पर आपको मिल जाएंगी, अच्छे से इसको कवर कर सकते हो। साइंस में आप लूसेंट की एक साइंस की अलग से बुक आती है। देखिए लूसेंट एक जीके रहती है और लूसेंट की साइंस में एक अलग आती है जिसमें केवल फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी रहती है। तो क्योंकि यहाँ पर बात की जाए तो जेल प्रहरी में बायो और केमिस्ट्री और फिजिक्स है, तो बायो केमिस्ट्री के क्वेश्चन थोड़े ज़्यादा देखे जाते हैं, फिजिक्स के कम देखे जाते हैं। तो आप ये वाली बुक खरीद सकते हो साइंस के लिए। हिंदी की अगर हम बात करें तो हिंदी में आप ले सकते हो लूसेंट, जो सामान्य हिंदी रहती है वो लूसेंट इनफ है, इससे ज़्यादा आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर जो भी ग्रामर है, हिंदी ग्रामर, सारे रूल्स पढ़ लीजिए, जो भी प्रैक्टिस सेट दिए हुए हैं तो वो आप पढ़ सकते हो यहाँ पर हिंदी ग्रामर में। तो ये छः books हैं, इन्हें आप पढ़ लीजिए, बाकी और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए करंट अफेयर्स के लिए आपको वीडियो प्रोवाइड हो जाएंगे, मैगजीन आप खरीद सकते हो, तो करंट अफेयर्स भी आपको करना रहेगा क्योंकि करंट अफेयर्स भी पूछा जाता है। तो ये तो स्टैटिक्स की बात हो गई, करंट अफेयर्स आपसे अलग से पढ़ना रहेगा, तो आप मैगजीन खरीद सकते हो कोई भी। आगे बात की जाए तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जिन लोगों ने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर नहीं लगाए हैं तो उनको आइडिया नहीं हुआ कि किस तरीके का क्वेश्चन पेपर पूछे जाते हैं, क्या क्वेश्चन रहता है, क्या लेवल रहता है क्वेश्चन का और कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आप आई का बटन आ रहा होगा यहाँ पर, तो यहाँ से आप जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पूछे गए हैं जेल प्रहरी में, तो मैंने वहाँ पर आपको वीडियो प्रोवाइड करा चुका हूँ मैथ्स के, जीके के। ओके, तो वो आप देख सकते हो, इंग्लिश के भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, प्रोवाइड हो जाएंगे। ओके, तो आ, सबसे पहले आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखिए क्या लेवल रहता है, और उससे आपका भी लेवल पता पड़ेगा कि आपको कितना आता है कितना नहीं आता है। ठीक है, तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर ज़रूर लगाइएगा आप एक बार। ओके, अब हम बात करते हैं ऐसे विषय जिनमें फुल नंबर आप ला सकते हो, क्योंकि 80 प्लस नंबर लाना, अगर आप सोचते हो कि एक आध सब्जेक्ट मैं छोड़ दूं तो आप भूल जाओ, आपको सारे सब्जेक्ट करने पड़ेंगे। और कौन-कौन से ऐसे सब्जेक्ट हैं जिनमें आप एट फुल में से फुल मार्क्स जो है वो ला सकते हो। देखिए मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप फुल में से फुल मार्क्स ला सकते हो विथ कॉन्फिडेंट, क्योंकि आपको अगर मैथ्स अच्छे से आता है, कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हैं, तो आपका मैथ्स में एक भी नंबर जो है वो बाहर नहीं जाएगा कुछ। ओके, तो यहाँ से आप 20 में से 20 नंबर ला सकते हो। हिंदी की बात की जाए तो इसमें भी रूल्स फिक्स रहते हैं, ग्रामर है ये, ठीक है, यहाँ से कोई भी चेंजेस नहीं आता है, आपको कुछ नया पूछा नहीं जाएगा। संधि, अलंकार, उत्तर प्रदेश, ये सभी जो है यहीं से पूछे जाते हैं। तो हिंदी में आप जो है वो ट्वेंटी में से ट्वेंटी नंबर ला सकते हो, ठीक है। आगे इंग्लिश, हिंदी इंग्लिश दोनों ही एक जैसे मान के चलोगे, वो आ, कुछ लोगों को हिंदी सिंपल लगती है तो कुछ लोगों को इंग्लिश सिंपल लगती है। इंग्लिश में भी रूल फिक्स रहते हैं, ग्रामर है, यहाँ पर भी कोई चेंजेस नहीं होता है। आर्टिकल है तो भाई किसके साथ आर्टिकल कौन सा लगता है वो फिक्स रहता है, कोई अलग से चेंजेस नहीं आता है। बस ज़रूरत है आपको प्रैक्टिस की, जितना आप ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आप आसानी से जो है वो बीस में से बीस नंबर ला सकते हो। तो आप इंग्लिश में बीस में से बीस नंबर ला सकते हो। साइंस की बात की जाए तो साइंस में आप फुल में से फुल मार्क्स ला सकते हो, क्योंकि साइंस में भी चीज़ें फिक्स होती हैं। तो साइंस आप मान सकते हो एक रट्टा वाला सब्जेक्ट है, क्योंकि आप फिजिक्स हुआ, बायोलॉजी हुआ, केमिस्ट्री हुआ, ये फिक्स चीज़ें हैं। यहाँ पर जो भी एलिमेंट्स रहते हैं, लॉ हैं, और बायोलॉजी में बात की है तो जो स्केलेटल सिस्टम हुआ, ब्लड हुआ, बोन्स हुए, तो यहाँ पर सब चीज़ें फिक्स हैं, आपको कुछ बदलने वाला नहीं होता है कि जैसे कि करंट अफेयर्स की बात की है तो नया करंट अफेयर्स आता है, ये चीज़ें साइंस में नहीं बदलने वाली। भाई दो सौ छः हड्डियाँ होती हैं ह्यूमंस में तो दो सौ छः हड्डियाँ होती हैं, उसमें आपको कुछ नया क्रिएटिविटी करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही कुछ ज़्यादा याद करने की ज़रूरत है। तो यहाँ से आप जो है वो बीस में से बीस नंबर ला सकते हो। तो देखिए यहाँ पर अगर मैं मोटा मोटा हिसाब से देखा जाए तो अगर आपके एक आध दो क्वेश्चन गलत भी होते हैं तो इसमें आप सेवेंटी फाइव नंबर तो ला ही सकते हो, एट्टी नहीं ला सकते। इन चार शब्दों में सेवेंटी फाइव नंबर तो ला सकते हो। बाकी जो बचा हुआ जीके का तो उसमें बीस नंबर जो रहते हैं जीके के रहते हैं। तो देखा जाए तो इसमें से अगर आप दस नंबर भी ला देते हो ना तो आपके एट्टी फाइव नंबर्स हो जाती हैं, ठीक है। तो 85 नंबर, जबकि हम 80 प्लस नंबर की बात कर रहे हैं, यहाँ पर आपको 85 नंबर जो है वो यहाँ से आसानी से प्राप्त हो सकते हैं। तो बस आपके अगर 85 नंबर आ जाते हैं तो आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ओके, तो आपके लिए फिजिकल के लिए आपको जो है वो मिल जाएगा दौड़ने के लिए। तो ये सब्जेक्ट आप ज़्यादा फोकस कीजिए इन सब चीज़ों पे, और बाकी जो जीके है, करंट अफेयर्स है, उनके लिए भी books हैं तो वो भी आप पढ़ लीजिए। बाकी और कुछ नई बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप नई नई बुक पढ़ने से अच्छा है कि एक बुक को जो है वो दस बार पढ़ो। देखिए दस बुक नहीं पढ़ोगे आप, इससे अच्छा है कि जो आप एक बुक पढ़ रहे हो वो उसे दस बार पढ़ लो, क्योंकि एक बुक आपको मुझे अभी तक के मैं हिसाब से बता चुका हूँ कि एक बुक जो भी व्यक्ति पढ़ता है और वो दस बुक पढ़ता है, ठीक है, तो जाहिर सी बात है उसको दस बुक याद नहीं होने वाली, और एक बुक जो है वो अगर एक बार पढ़ के छोड़ लेता है तो वो भी याद नहीं होने वाली। कुछ लोगों को ये गलतफहमी होती है कि ये बुक तो मैं पढ़ चुका हूँ, अब इसको क्या पढ़ना है। क्या आपको वो सारी चीज़ें याद हो जाती हैं जो बुक में दी होती हैं? नहीं होती हैं। तो इससे अच्छा है कि आप एक बुक को ज़्यादा बार रिवीजन करो, ज़्यादा बार पढ़ो उसी से, और वहीं से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। स्टैटिक जो रहेगा वो बिल्कुल चेंज नहीं होता है, ठीक है। Previous Year के क्वेश्चन पेपर लगाओ, और एक चीज़ और बता दूं, आप और अच्छे से प्रिपरेशन चाहते हो जीके के लिए, तो जीके जो रेलवे की स्पीडी आती है सामान्य अध्ययन की, तो उसमें जो भी सारे क्वेश्चन दिए हुए हैं ना उनको और लगा दो, बिल्कुल आपका इसमें काम हो जाएगा, आपको और कुछ करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो एक बुक और जोड़ लो, सात बुक हो गई यहाँ पर, स्पीडी और जोड़ लो। ओके, तो इसके लिए स्पीडी रहेगी जो कि जीके के रहेगी। तो वहाँ पर आपको रेलवे के जो भी क्वेश्चन हैं तो वही क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं और कुछ नहीं देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप 80 प्लस नंबर आसानी से ला सकते हो। ओके, तो ये था आपके लिए जो कि आप यहाँ पर जेल प्रहरी की तैयारी कर रहे हैं तो इसमें आपको अच्छे से नंबर लाना है। ओके, तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, और जो भी साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करना, जिसके माध्यम से आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता है। और अगर आप कुछ पूछना चाहते हो, आपका कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और सोशल मीडिया के थ्रू आप जुड़ना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। फेसबुक ग्रुप ज्वाइन कीजिए, इंस्टाग्राम जो इंस्टाग्राम पेज लाइक कीजिए, तो वहाँ पर जो है वो सिक्सटी के फॉलोवर हैं, तो वहाँ पर आप जाके ज्वाइन कीजिए और कभी भी एनी टाइम आप कुछ भी पूछ सकते हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching the video, have a nice day.